जय हिंद, आपका हमारे वीडियो में स्वागत है। तो साथियों, जैसा कि आप सब जानते हो कि हमारी रूट वर्ड की सीरीज चल रही है, जिसमें हमने अभी तक जो है एक नंबर से लेकर के दस नंबर तक जो है रूट वर्ड कर लिया है और आज हम इसमें करने वाले हैं ग्यारह नंबर से। ग्यारह नंबर से लेकर के साथियों आज हम इसमें पंद्रह नंबर तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो साथियों, यदि आप हमारे इस चैनल पर आप नए हो तो आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है और आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आने वाली आगामी जो वीडियो है वो आपको आसानी से आपको मिल सके, आपके पास पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला जो यहाँ पे आज का इलेवन नंबर का रूट वर्ड है वो है बेल। बेल का मतलब क्या होता है? बेल का मतलब होता है ब्यूटीफुल, फेयर और फाइन। तो मतलब जब भी बेल आएगा इसका मतलब होगा सुंदर से संबंधित होगा, ब्यूटीफुल। इसे जो वर्ड बन रहे हैं यहाँ पे इम्बेलिस। इम्बेलिस, देखिए यहाँ पे बेल छिपा हुआ है, यहाँ भी बेल है और यहाँ भी बेल है। तो इम्बेलिस का मतलब क्या होता है? इम्बेलिस का मतलब होता है सजाना, मेक ब्यूटीफुल और डेकोरेट। तो उसी को बो, बोलते हैं इम्बेलिस। जैसे घर में जब शादियाँ वादियाँ होती हैं तो घर को क्या किया जाता है? डेकोरेट किया जाता है ना, इम्बेलिस किया जाता है, इम्बेलिस बोल सकते हो आप, ठीक ना। मेक ब्यूटीफुल बनाया जाता है, अच्छा है, अच्छे को और अच्छा बनाना, तो उसी को बोलते हैं इम्बेलिस। इम्बेलिस का मतलब होता है सजाना। इसके बाद नेक्स्ट है बेल। बेल का मतलब क्या होता है? बेल का मतलब होता है अ गर्ल और women admired for her beauty and charm. मतलब लड़की या फिर जो औरत होती है उसकी प्रशंसा की जाए, उसकी सुंदरता, उसकी सुंदरता पे जो है उसकी प्रशंसा की जाए तो उसको बेल बोलते हैं। इसके बाद में है बेलवेडर। बेलवेडर का मतलब क्या होता है? एक ऐसी बिल्डिंग जो बहुत ही आकर्षण का केंद्र हो, तो उसको बोलते हैं क्या? बेलवेडर। अब मैं रिपीट कर देता हूँ। देखिए, बेल का मतलब होता है ब्यूटीफुल, फेयर और फाइन। इसे जितने भी वर्ड बनेंगे ये सब एक पॉजिटिव वर्ड होगा और ये सुंदर से संबंधित होगा जो है। जैसे पहला वर्ड यहाँ पे बना इम्बेलिस। इम्बेलिस का मतलब होता है सजाना, मेक ब्यूटीफुल और डेकोरेट। इसके अंदर बेल है। बेल का मतलब होता है किसी गर्ल और वुमेन की प्रशंसा करना, तारीफ करना उसकी सुंदरता को लेकर, तो उसी को बोलते हैं क्या? बेल। इसके अंदर बेलबेडर। बेलबेडर का मतलब होता है एक आकर्षक, एक आकर्षक जो बिल्डिंग होती है जो बहुत ही प्लीजिंग सीन हो, तो उसी को बोलते हैं बेलबेडर। अब इसके बाद में नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है बेन। बेन है और बोन है। इसका मतलब होता है गुड या फिर बेल। तो मतलब ये जब भी वर्ड आएगा इसका मतलब होगा अच्छा, अच्छे के सेंस में होगा। आपको मैंने एक वर्ड कराया था मेल। मेल का मतलब होता है बुला, बुरा, बेड। तो उसी प्रकार से बेन, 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 बोन, या फिर यहाँ पे जो लिखा हुआ है बेन, बी ई एन होना था यहाँ पे, बीन, बेन, बोन, इसका मतलब होता है गुड या फिर बेल। अब इससे आइए वर्ड जानते हैं कि वर्ड इसमें कौन कौन से बन रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला वर्ड बन रहा है बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब क्या होता है? बेनिफैक्टर का मतलब होता है a person who helps people और इंस्टीट्यूट्स स्पेशली विथ फाइनेंशियल हेल्प, जैसे कि जो फाइनेंशियल हेल्प होती है, जो पैसे वैसे देकर जो फाइनेंशियल हेल्प जो की जाती है उसी को बोलते हैं क्या, बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब होता है दानकर्ता। और मैंने आपको एक बताया था मेलीफैक्टर, मेलीफैक्टर का मतलब होता है अपराधी। तो बेनिफैक्टर का मतलब क्या हो जाएगा, बेनिफैक्टर का मतलब हो जाएगा यहाँ पे जो है दानकर्ता। अब इसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है बेनिफिशियल। बेनिफिशियल का मतलब क्या होता है, बेनिफिशियल का मतलब होता है लाभदायक, प्रोड्यूसिंग गुड इफेक्ट, तो उसी को बोलते हैं बेनिफिशियल। इसके बाद में है बेनिवोलेंट। बेनिवोलेंट का मतलब होता है उदार, परोपकारी, शोइंग काइंडनेस और गुडविल, तो उसी को बोलते हैं बेनिवोलेंट। इसके बाद में है भैया बेनेडिक्शन। बेनेडिक्शन का मतलब होता है आशीर्वाद या मंगल कामना करना, जैसे कि आप आशीर्वाद मंगल कामना करते हैं दूसरों के लिए, मे गॉड ब्लेस you, भगवान आपका भला करे, तो उसी, उसी के लिए यूज किया जाता है benediction. The act of praying for divine protection, जैसे आशीर्वाद क्यों करते हैं, ताकि भगवान आपकी जो है रक्षा करे। बोलते नहीं घर वाले, जो मम्मी मम्मी होती है, भगवान हमारे जो है बच्चे का ध्यान रखना है ना, तो उसी को बोलते हैं बेनेडिक्शन। इसके बाद में आगे नेक्स्ट है बेनिफिशरी। बेनिफिशरी का मतलब क्या होता है, बेनिफिशरी का मतलब होता है जो, जो संपत्ति मिलती है आपको एक उत्तराधिकारी के रूप में। मतलब बेनिफिशरी का मतलब हो सकता है यहाँ पे जो बेनिफिशरी का मतलब होता है वो होता है उत्तराधिकारी। A person who receives something good from some else such as an inheritance. Inheritance का मतलब क्या होता है, जो विरासत में आपको चीज़ें मिलती हैं तो उसी बोलते हैं बेनिफिशरी। बेनिफिशरी का मतलब क्या होता है, उत्तराधिकारी। इसके बाद में आपका बिनाइन। बिनाइन का मतलब क्या होता है, बिनाइन का मतलब होता है अच्छा। If you describe someone as benign it means that she is kind, gentle और हार्मलेस। जो मतलब आपके लिए हार्मलेस ना हो, जो अहानिकारक हो, जो बिनाइन हो। बिनाइन का मतलब क्या होता है, अच्छा। इसके बाद में नेक्स्ट है बेनिफिसेंट। बेनिफिसेंट का मतलब होता है डूइंग और प्रोड्यूसिंग गुड, तो उसी को बोलते हैं बेनिफिसेंट। बेनिफिसेंट का मतलब क्या होता है, जो डूइंग और प्रोड्यूसिंग गुड हो, तो उसी को बोलते हैं बेनिफिसेंट। इसके बाद में आपका बोनाफाइड। बोनाफाइड का मतलब क्या होता है, बोनाफाइड का मतलब होता है in good faith, authentic, genuine, real, तो उसी को बोलते हैं बोनाफाइड। बोनाफाइड का मतलब होता है यहाँ पे जो चीज़ें असली हों, जो चीज़ें प्रमाणित हो, तो उसी को बोलते हैं बोनाफाइड। इसकी जो सिनोनिम्स होती है अथेंटिक होती है, जेन्युइन होती है और रियल होती है। और मैंने आपको एक बताया था काउंटरफीट। काउंटरफीट का मतलब होता है, इसी के एंटोनिम्स होती है, काउंटरफीट का मतलब होता है नकली। इसको नेक्स्ट है बोन वोयाज। बोन वोयाज का मतलब क्या होता है, French for having a good trip. जैसे मान लीजिए जब कोई बोन वोयाज का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कोई फ्रांस फ्रांस में जब जाता है, जैसे हम सब गुड बाय यहाँ पे बोलते हैं अपने यहाँ, उसी प्रकार से बोन वोयाज वहाँ पे बोलते हैं। उसी को क्या बोलते हैं मेरे भाई, बोन वोयाज बोलते हैं, गुड बाय के सेंस में ही, तो बोन वोयाज बोलते हैं। एक बार मैं इन वर्डों को रिपीट कर देता हूँ। तो देखिए हमारा नेक्स्ट था ये यहाँ पे बेन, बीन, बेन, बोन। इसका मतलब क्या होता है, गुड होता है और बेल होता है। तो जिससे पहला वर्ड बना बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब क्या होता है, दान करता। जो व्यक्ति दान मान करे तो उसी को बोलते हैं बेनिफैक्टर। इसके बाद में है बेनिफिशियली, बेनिफिशियल। बेनिफिशियल का मतलब होता है लाभदायक, प्रोड्यूसिंग अ गुड इफेक्ट, तो उसी को बोलते हैं क्या, बेनिफिशियल। इसके बाद में है बेनिवोलेंट। बेनिवोलेंट का मतलब क्या होता है, उदार, परोपकारी। जैसे मान लीजिए आप अपनी बहन वहन से बोलते हो ना, बेनी बोलो, है ना, बेनी बोल, बहुत प्रेम से बोलते हो ना, तो उसी प्रकार से उदार, बेनी बोलोन, बेनी बोल, बोलेंट, बेनी बोलेंट का मतलब होता है उदार या परोपकारी, शोइंग काइंडनेस और गुडविल। इसके बाद नेक्स्ट है बेनेडिक्शन। बेनेडिक्शन का मतलब क्या होता है? आशीर्वाद, मंगल कामना। जैसे मान लो अपनी बहन से आप डिक्शनरी वगैरह मांग रहे हो तो बोलोगे वहाँ पे बेनेडिक्शनरी दे दो, बहुत अच्छे से आशीर्वाद करोगे, बेनेडिक्शनरी दे दो जो है, मंगल कामना करोगे भगवान तो और भगवान भला करे जो है, प्लीज़ दे दो जो है डिक्शनरी, बेनेडिक्शन है ना, तो बेनेडिक्शनरी दे दो। तो बेनेडिक्शन का मतलब क्या होता है? आशीर्वाद, मंगल कामना। इसके बाद नेक्स्ट है बेनिफिशियरी। बेनिफिशियरी का मतलब क्या होता है? उत्तराधिकारी। बेनिफिशियरी का मतलब क्या होता है? उत्तराधिकारी। जैसे उत्तराधिकारी जैसे फीस वूस देते हो ना स्कूल में, तो बेनिफिशियरी होता है, मतलब फीस वूस देते हो वहाँ पे, तो बेनिफिशियरी आपके पिताजी से मिलती है ना, इनहेरिटेंस में मिलती है आपको, विरासत में मिली हुई है ना वो चीज़ें। इसके बाद में बिनाइन। बिनाइन का मतलब होता है अच्छा, और बेनिफिसेंट का मतलब होता है डूइंग और प्रोड्यूसिंग गुड, तो उसी को बोलते हैं बेनिफिसेंट। इसके बाद बोनाफाइड। बोनाफाइड का मतलब क्या होता है? बोनाफाइड का मतलब होता है ऑथेंटिक, जेन्युइन, रियल। इसके बाद में है बोन बोयाज। बोन बोयाज का मतलब होता है French for having a good trip, तो उसी को बोलते हैं बोन बोयाज। इसके बाद में आगे चलते हैं, नेक्स्ट है भैया बायो। बायो का मतलब क्या होता है? बायो का मतलब होता है, आप सब बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो बायो। बायो का मतलब क्या होता है? लाइफ, जीव, जीव से संबंधित होता है बायो। तो जो यहाँ पे पहला वर्ड बना बायोलॉजी। बायोलॉजी का मतलब क्या होता है? Studying, study of animal plant structure, तो उसी को बोलते हैं बायोलॉजी। बायोलॉजी का मतलब होता है जीव विज्ञान, है ना, आप लोगों ने पढ़ा था बायोलॉजी का मतलब क्या होता है? जीव विज्ञान। इसके अंदर बायोप्सी। बायोप्सी का मतलब क्या होता है? बायोप्सी का मतलब होता है मेडिकल चेकअप। जैसे मान लीजिए कोई जीवित व्यक्ति है, यदि उसकी परीक्षा वरीक्षा होती है तो उसे बोलेंगे बायोप्सी। और ऑटोप्सी, ऑटोप्सी का मतलब होता है डेड बॉडी का मेडिकल चेकअप करना, तो उसे बोलते हैं ऑटोप्सी। इसके बाद में है एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक क्या होता है? एक मेडिसिन होता है, ठीक, एंटीबायोटिक। इसके बाद में आगे है एम्फीबियस। एम्फीबियस का मतलब क्या होता है? एम्फीबियस का मतलब होता है जो जीव जल और थल दोनों में रहे। मैंने आपको एम बी और एम पी में कराया था ऊपर, तो उसी प्रकार से यहाँ पे एम्फीबियस है। यहाँ पे देखिए बायो छिपा हुआ है, बी आई ओ, तो इसमें दो रूट वर्ड है, एम्फी, एम्फी का मतलब होता है टू और बायो का मतलब होता है जीव, जो ऐसे जीव जो जल और थल दोनों में रहें, लिविंग और able to live both on a land and and in water, जो मतलब जल में भी रह सकें और थल में भी रह सके, तो उसे क्या बोलते हैं? एम्फीबियस। इसके अंदर बायोमेट्रिक्स। बायोमेट्रिक्स आपका होता है ना, the process by which a person's unique physical and other traits are detected detected and recorded by an electronic device, तो उसी को बोलते हैं बायोमेट्रिक्स। इसके बाद में अब आपको मैं रिपीट करवा देता हूँ, ये सारे वर्ड कंप्लीट हुए। तो बायो का मतलब क्या होता है? बायो का मतलब होता है लाइफ। जब भी बायो रूट वर्ड आएगा इसका मतलब जीवन संबंधित होगा। तो पहला इसमें बायोलॉजी, बायोलॉजी का मतलब study of study of animal plant structure, तो उसी को बोलते हैं बायोलॉजी। इसके बाद में बायोप्सी, बायोप्सी का मतलब होता है मेडिकल चेकअप। एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक का मतलब क्या होता है? एंटीबायोटिक जो होती है आपकी मेडिसिन होती है। इसके बाद जो है एम्फीबियस, एम्फीबियस का मतलब होता है, एम्फीबियस का मतलब होता है जो चीज़ें जल और थल दोनों में रह सके तो उसको एम्फीबियस बोलते हैं। इसके बाद में आपका बायोमेट्रिक्स, बायोमेट्रिक्स का मतलब होता है जो आपका थंब वगैरह होता है, जो आधार कार्ड वगैरह में डिटेक्ट किया जाता है, तो उसी को बोलते हैं बायोमेट्रिक्स। अब इसके बाद में आगे चलते हैं, नेक्स्ट है आपका साइड।
तो भैया जो ये साइड है इसका मतलब जो होता है, इसका मतलब होता है हत्या हत्या करना, किल करना, मर्डर करना। तो इससे ये जब भी आएगा साइड, इसका मतलब क्या होगा, किसी की हत्या वगैरह करना, तो उसी को बोलते हैं साइड। अब किल या मर्डर होता है, ठीक। अब आइए इसके वर्ड के, इससे जितने वर्ड बनते हैं उसके बारे में जानते हैं। पहला वर्ड है यहाँ पे फ्रेट्रीसाइड। फ्रेट्रीसाइड का मतलब होता है भाई की हत्या। फ्रेट्री मीन्स होता है brother, so fratricide means a person who murders their brother, तो उसी को बोलते हैं फ्रेट्रीसाइड। फ्रेट्रीसाइड का मतलब होता है भातृ हत्या। इसके बाद में इन्फेंटिसाइड। इन्फेंट का मतलब होता है शिशु और साइड का मतलब होता है हत्या, तो शिशु की हत्या करना उसी को बोलते हैं इन्फेंटिसाइड। इसके बाद में है मैरिटिसाइड। मैरिटिसाइड का मतलब क्या होता है? मैरिटिसाइड का मतलब, मैरिटी मीन्स होता है हस्बैंड। ये जो मैरिटी होता है इसका मतलब होता है हस्बैंड, इसका मतलब होता है अपनी पति की हत्या करना, तो उसी को बोलते हैं matricide. Mariti, marit means husband, so mariticide means the murder of a husband by this wife. किसी मतलब उसकी पत्नी के द्वारा मार दिया जाए पति को, तो उसी को बोलेंगे मैट्रीसाइड, मैरिटिसाइड। और एक होता है आपका मैट्रीसाइड। मैट्री से बोलेगा तो इसका मतलब होता है माता की हत्या करना, मातृ हत्या करना। और मेरिटी का मतलब होता है मेरिटी, जब मेरिटी बोलेगा तब पति की हत्या, और मेट्रीसाइड का मतलब होता है माता की हत्या करना। Matri means mother, so matricide means a person who murder his mother. तो मेट्रीसाइड का मतलब क्या होता है? माता की हत्या। इसके बाद में नेक्स्ट है पेट्रीसाइड। पेट्रीसाइड का मतलब होता है पिता की हत्या करना। Patri means father, so patricide means a person who murder their father, तो उसको पेट्रीसाइड बोलते हैं। पेट्रीसाइड का मतलब होता है पिता की हत्या। इसका नेक्स्ट है युगजोरी साइड। युगजोरी साइड का मतलब होता है पत्नी की हत्या। Uxor means wife, so uxoricide means a husband who murder his wife, तो उसको बोलते हैं युगजोरी साइड। इसके बाद में नेक्स्ट है पेरीसाइड। पेरीसाइड का मतलब होता है भैया, पेरी का मतलब होता है पेरेंट्स, तो peri means parents, so murder of one's parents, तो उसको बोलते हैं पेरीसाइड। इसके बाद में है सोरोरी साइड। सोरोरी साइड का मतलब होता है बहन की हत्या करना। Sorori means sister, so murder of one sister. और एक वर्ड है फिलीसाइड। फिली का मतलब होता है भैया चाइल्ड वाइल्ड की हत्या करना। फिलीसाइड का मतलब fili means child, so murder of one son और डॉटर। यहाँ पे छोटा सा लिखा हुआ है, ये इधर लिखना था लेकिन ये गलती से इधर छिप गया भैया। तो फिलीसाइड का मतलब होता है सन और डॉटर की हत्या करना, पुत्र और पुत्री की हत्या करना, उसको बोलते हैं फिलीसाइड। इसके बाद में नेक्स्ट है फोर्टीसाइड। फोर्टीसाइड का मतलब होता है किलिंग ऑफ वंस फोइटस, मतलब भ्रूण हत्या करना, तो उसको बोलते हैं फोर्टीसाइड। इसके बाद में है जीनोसाइड। जीनोसाइड का मतलब होता है gene, means a particular race, so killing of a particular race of people, तो उसी को बोलते हैं जीनोसाइड। जीनोसाइड का मतलब होता है नरसंहार। इसके बाद नेक्स्ट है होमिसाइड। होमिसाइड का मतलब मतलब होता है मर्डर ऑफ अ मैन, तो उसी को बोलते हैं होमिसाइड। इसके बाद में आपका भी है कैनिसाइड। कैनिसाइड का मतलब, ये होमिसाइड मतलब होता है मानव हत्या, और कैनिसाइड, कैनिसाइड का मतलब होता है कुत्ते की हत्या करना। Canine means dog, so killing of a dog, तो उसी को बोलते हैं कैनिसाइड। इसके बाद में नेक्स्ट है हर्पेटिसाइड। हर्पेटिसाइड का मतलब होता है किलिंग ऑफ अ स्नेक, मतलब सांप की हत्या करना, उसको बोलते हैं हर्पेटिसाइड। इसके बाद में नेक्स्ट है रेजिसाइड।
रेजिसाइड का मतलब होता है murder of a king, murder of a king, तो उसी को बोलते हैं रेजिसाइड। रेजिसाइड का मतलब होता है राजा की हत्या करना। तो ये सारे हमारा साइड वाले कंप्लीट हुए। मैं आपको एक बार फास्ट रिवीजन करवा देता हूँ। देखिए भैया, जब भी साइड आएगा इसका मतलब होगा किल या मर्डर, मतलब किसी की हत्या करना। तो जो मैंने आपको पहला वर्ड बताया था फ्रेट्रीसाइड, फ्रेट्रीसाइड का मतलब होता है भाई की हत्या करना। इन्फेंटिसाइड का मतलब होता है शिशु की हत्या करना। मैरिटिसाइड का मतलब होता है पति की हत्या करना। मेट्रीसाइड का मतलब होता है माता की हत्या करना। पेट्रीसाइड का मतलब होता है पितृ की हत्या करना। और जो है नेक्स्ट है इसके बाद में जो है युगजोरी साइड, युगजोरी साइड की मतलब होता है पत्नी की हत्या करना। और पेरीसाइड का मतलब होता है पेरेंट्स की हत्या करना। और इसके बाद में नेक्स्ट है सुरोरी साइड, सुरोरी साइड का मतलब होता है सिस्टर की हत्या करना। और फोर्टी साइड का मतलब होता है भ्रूण की हत्या करना। इसके बाद में है जीनोसाइड, जीनोसाइड का मतलब होता है नरसंहार। होमिसाइड का मतलब होता है मानव की हत्या करना। और इसको हमने कैनीसाइड, कैनीसाइड का मतलब होता है कुत्ते की हत्या करना। इसके बाद में नेक्स्ट है जो है हर पेट्टीसाइड, हर पेट्टीसाइड का मतलब क्या होता है किलिंग ऑफ अ स्नेक, मतलब सांप की हत्या करना। इसके बाद में रेजिसाइड, रेजिसाइड का मतलब क्या होता है राजा की हत्या करना। तो ये सारा हमारा साइड से कंप्लीट हुआ। अब आगे रूट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट रूट वर्ड है साइन या काइन। साइन या काइन जब भी आएगा इसका मतलब होगा मूवमेंट, ये आपका मूवमेंट संबंधित होगा। तो देखिए इससे पहला वर्ड जो बनता है भैया टेलीकाइनेसिस। टेलीकाइनेसिस का मतलब क्या होता है? टेलीकाइनेसिस का मतलब होता है moving objects using the power of the mind, मतलब अपने माइंड का प्रयोग करके चीज़ों को इधर उधर कर देना, तो उसी को बोलते हैं टेलीकाइनेसिस। इसके बाद में है काइनेटिक। काइनेटिक एनर्जी आप सब पढ़े थे, मूवमेंट संबंधित है ये। तो काइनेटिक का मतलब होता है relating to the movement to movement of bodies, तो उसी को बोलते हैं काइनेटिक। इसके बाद में नेक्स्ट है भैया काइनेटिक, फिर से आ गया वही, तो मतलब ये रिपीट हो गया है। तो काइनेटिक का मतलब relating to the movement of a bodies, तो उसको बोलते हैं काइनेटिक। इसके बाद में काइनेसियोलॉजी। काइनेसियोलॉजी का मतलब क्या होता है? स्टडी ऑफ ह्यूमन मूवमेंट, जैसे मानव की गतिविधियों का अध्ययन करना, जो मानव की गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है उसी को बोलते हैं काइनेसियोलॉजी। इसके बाद में काइनेस्कोप। काइनेस्कोप का मतलब क्या होता है? A machine which shows picture of movement, तो उसी को क्या बोलते हैं? काइनेस्कोप। काइनेस्कोप का मतलब क्या होता है? जो पिक्चर को जो है मूवमेंट को दर्शाता है, कुछ इस प्रकार से होता था काइनेस्कोप, तो उसी को बोलते हैं भैया काइनेस्कोप। इसके बाद में सिनेमा। सिनेमा का मतलब क्या होता है? Motion picture. इसके बाद में नेक्स्ट है सिनेमाटोग्राफर। सिनेमाटोग्राफर का मतलब होता है मोशन पिक्चर फोटोग्राफर, तो उसी को बोलते हैं सिनेमाटोग्राफर। चलचित्र, जो चलचित्र रिकॉर्डर होता है उसी को मोशन पिक्चर फोटोग्राफर, तो उसी को बोलते हैं सिनेमाटोग्राफर। अब एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। साइन या काइन, जब भी साइन या काइन आएगा इसका मतलब होगा मूवमेंट। तो इससे पहला वर्ड बना टेलीकाइनेसिस। टेलीकाइनेसिस का मतलब होता है अपने माइंड का प्रयोग करके चीज़ों को इधर उधर करना। काइनेटिक का मतलब होता है relating to the movement of bodies. इसको नेक्स्ट है काइनेसोलॉजी। काइनेसोलॉजी का मतलब होता है स्टडी ऑफ ह्यूमन मूवमेंट। इसके अंदर काइनेस्कोप। काइनेस्कोप का मतलब क्या होता है? A machine which shows picture of movement, picture tube बोल सकते हो काइनेस्कोप का मतलब। इसके अंदर सिनेमा। सिनेमा का मतलब क्या होता है? Motion picture. इसके अंदर सिनेमाटोग्राफर। सिनेमाटोग्राफर का मतलब क्या होता है? जैसे एक फोटोग्राफर होता है वो फोटो खींचता है, उसी प्रकार से सिनेमाटोग्राफर होता है। सिनेमाटोग्राफर का मतलब होता है जो चलचित्र रिकॉर्डर जो होता है, जो चलती हुई चीज़ों को जो है रिकॉर्ड करे।
मोशन पिक्चर्स फोटोग्राफर। तो मैं आशा करता हूँ कि ये आपको सारे वर्ड जो है समझ में आ गए होंगे। तो मैंने साथियों कंप्लीट किए फाइव रूट वर्ड यहाँ पे। इसके बाद में आपसे मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएँ। और यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना, और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक करना ना भूलें। आपको ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।